से जहां बीजेपी ने अपने सभी क्लस्टर लीडर्स के प्रभार को बदल दिया है कोई भी निता अपने इलाके में क्लस्टर लीडर नहीं रहेगा केलाश विजवर्गी है जबलपूर की जम्मदारी उजैन विश्वा सारंग को इंदौर जगदीश देवड़ा को भोपाल राजिंदर शुकल को और रीवा प्रहलाद पठेल गौलियर भूपेंदर सिंग और सागर की जम्मदारी नरुत्तम मिश्वरा को दी गई है और सीधा आपको लिए चलते हैं साहोगी प्रशान्थ हमारे साथ जोड रहे है प्रशान्थ के पास हम आपको लिए चलेंगे प्रशान्त चुनाओ के पहले कलस्टर लीडर की जम्मेदारी बदली गई और अपने अलाके छोड़कर दूसरी जगा की जम्मेदारी दी गई इससे जरा डिकोट करिया हमारे दर्शकों के लिए प्रशान्त देखे लेले तामोमन बीजेपी में ऐसा होता नहीं है कि जो शेतर का जो नेता है उसे वहां की जम्मेदारी दे दी जाए लेकिन ये हो सकता है कि कहीं कोई अलूपोल रह गया हो या कोई चूक हो गई उस चूक को आप कह सकते हैं कि बीजेपी ने सुधार लिया है अधारन के तोर पर अगर आप देखें कि किसी एक नेता बहुत सारी नाम आप ले रहे थे चाहे केलाश विजेवरगे का विश्वास सारंग का नरुतम मिश्रा का गौाली रचंबल की जमेदारी नरुतम मिश्रा को दे दी गए थी उसी शेतर से आते हैं दरसल इसके ड्रॉबेक्स यह होते हैं कि आप अपने शेतर के नेताओं का समर्थन कर सकते हैं अपने नजदी की लोगों को मदद पहुचा सकते हैं या फिर गलत फीड़बैक भी केंदरे नेतर के पास जा सकता है यह अमूमन ऐसा बीजेपी करती ही नहीं यह पहली बार देखने को मिला कि उसी शेतर के नेता को वहीं के बड़ी जिम्मेदारी दे दी गई हम धारन के तौर पर अगर देखें तो विधान सभा प्रभारी लोग सभा प्रभारी अलग अलग या दूसरे शेतर से या दूसर हमने गलती की है तो कहेंगे हम अपने मंत्रना करते रहते हैं जो बेतर लगता है हम करते हैं हाँ बीजेपी में ये बात बहुत अच्छी है कि अगर कहीं कोई लूपौल या कहीं कुछ बदलाव की जरूत होती है तो विचार मंधन के बाद लेलित वो करते भी हैं और यह न झाल